दुम्ना एर्पोर्ट में बड़ा हादसा होते होते टल गया दिल्ली से जबलपुर आ रही एर इंडिया की E6 फ्लाइट लैंटिंग के दौरान अचानक अर्थ नियंतित होकर रन्वे सोतर गई फ्लाइट में बैठे यात्रियों की चीक पुकार मच गई जानकारी अनुसवार एक बज़े की करीब दिल्ली से जबलपुर आ रही एर इंडिया का प्लेन जैसे ही हवाई पट्टी पर उतरा वैसे ही अनियंतित होकर फिसलते हुए सीध हवाई पट्टी से नीचे निकल गया पाइलेट की सूजबूच के चलते प्लेन को समय से रहते रोक लिया जिसे एक बड़ा हादसा होने से टल गया अंदर बैठे यात्रियों को सगशल बहार निकला गया हादसा होनी के बाद ततकाल मौकी पर फाइर ब्रिकेट और एंबुलेंस पहुँच गई वहें एक एकर स स्थल का निरिक्षन किया और जांच की आदेश जारी किये बताय जा रहा है कि दिल्ली से जबलपुर के लिए 35 यातरी एयर इंडिया की फ्लाइट में सवार हुए थे सभी यातरी घटना होने के बाद सुरक्षे थे लेकिन घटना का डर सभी यातरियों में साफ देखा जा जा रही है काफी संख्या में एरपोर्ट में यातरी देखी गई जिन्हों ने दिल्ली जाने के लिए फ्लाइट की टिकेट की हुई थी लेकिन हादसा होने के बाद सभी फ्लाइट को कैंसल कर दिया गया जिसससे सभी यातरी परिशान नजार आए एक यातरी ने बताये कि दूसरे दिन एक्जाम दिल्ली में है, फ्लाइट कैंसल होने के कारण उसे समझ नहीं आ रहा कि क्या किया जाएं। उतार लिये गये थे, उनका समान भी लगे उतार लिया गया है। झाला भी रहीं में भी कैंसल ही लियाएं। झाला जाला गङएंगत किया जुबत का आओ karma कि सुखशाफ bonne रहा जाएं।